नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूँ Manikant Thakur. आज बिहार की एक ऐसी खबर से चर्चा शुरू करते हैं जो धान और किसान से संबंधित है और पिछले कई दिनों से अखबारों में कभी छोटी तो कभी बड़ी शक्ल में उभरती रही है। कल बिहार विधानमंडल में भी इस मसले पर बहस और नोकझोंक हुई। तो ये मामला है क्या, आइए थोड़े शब्दों में बताते हैं। राज्य सरकार हरेक साल धान उपज वाले मौसम में किसानों से निर्धारित मूल्य पर और निर्धारित मात्रा में धान खरीदती है, ताकि किसानों को औने पौने दाम पर मजबूरी में धान बेचने की व्यवस्था से बचाया जा सके। इसी योजना के तहत इस वर्ष बिहार के ढाई लाख किसानों से 30 लाख क्विंटल धान 31 मार्च तक खरीद लेने का लक्ष्य तय किया गया था। लेकिन सूरत हाल ये है कि समय पूरा होने में अब सिर्फ 15-20 दिन ही बचे हैं और राज्य सरकार अब तक लगभग साढ़े दस लाख टन धान ही खरीद पाई है। मतलब साफ है कि धान खरीद का लक्ष्य पूरा करने में राज्य सरकार इस बार विफल रही। ये आरोप भी लगा है कि इस मद में सरकारी एजेंसियों को जरूरी धनराशि न देकर और जैसे तैसे बिचौलियों के जरिए धान खरीदवाने जैसी और कई अनियमितताएं बरतकर नीतीश सरकार ने राज्य के किसानों के साथ घात किया है। हालत यह है कि इस वर्ष यहां 90 लाख टन धान की उपज हुई। अगर राज्य सरकार उपज का आधा यानी 45 लाख टन धान उचित मूल्य पर खरीद लेती तो जाहिर है कि किसानों को बड़ी राहत मिलती। इसलिए विपक्ष को नीतीश सरकार के खिलाफ किसानों से जुड़ा हुआ एक मुद्दा मिल गया है। याद दिला दें कि सरकारी खरीद वाले धान से चावल बनाने की प्रक्रिया में चावल मिल मालिकों और सरकारी विभागों की मिलीभगत से हुए गबन और घोटाले का दफन इस राज्य में एक बार हो चुका है। अब एक दूसरी खबर, कल बिहार में भी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने के लिए कई सरकारी गैर सरकारी आयोजन हुए। ऐसे ही एक मौके पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने घोषणा की कि केंद्र सरकार लोकसभा और विधानसभाओं में महिलाओं के लिए आरक्षण संबंधी विधेयक लाएगी तो जनता दल यूनाइटेड उसका समर्थन करेगा। इसी मौके पर उन्होंने राज्य की राशन दुकानों यानी जन वितरण प्रणाली के तहत दुकानों के आवंटन में महिलाओं को 35% आरक्षण देने का ऐलान किया। दरअसल महिलाओं को एक बड़ा वोट बैंक समझते हुए नीतीश कुमार पहले भी महिला समाज को लुभाने जैसी कई घोषणाएं कर चुके हैं, जबकि लोगों को ये भी याद होगा कि इसी जनता दल यूनाइटेड के तत्कालीन अध्यक्ष शरद यादव महिला आरक्षण विधेयक के खिलाफ सबसे ज्यादा मुखर थे।
शरद यादव को हटाकर इस पद पर खुद बैठे नीतीश कुमार अब पार्टी पर लगे हुए उस आरोप को दूर करने की कोशिश में हैं। आज के अखबारों में इसी विषय से संबंधित एक और खबर सुर्खी बनी है। सरकार से जुड़े हर एक स्तर पर महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण देने की मांग लेकर कल पटना में सर्वदलीय महिलाओं ने प्रदर्शन किया है। ये ठीक है कि यहाँ सरकारी दल जेडीयू की महिलाएँ आरक्षण के सवाल पर विपक्षी दलों की महिलाओं के साथ एकजुटता दिखा रही हैं, लेकिन सवाल ये भी है कि जब राज्य में महिलाओं के विरुद्ध हिंसा, बलात्कार और अन्य अत्याचारों के खिलाफ विपक्षी खेमे की महिलाएँ आवाज उठाती हैं, तब सत्ता पक्ष की महिलाएँ क्यों खामोश हो जाती हैं? ये ठीक उसी तरह का मामला है जब अपने लिए सुविधाएँ लेने के नाम पर सारे दल के कथित माननीय बेहद प्रसन्न और एकजुट दिखने लगते हैं। तो छोड़िए इस बात को, सियासी छद्म पर ज्यादा सोचकर मूड खराब करने से अच्छा है आज की इस चर्चा को यहीं विराम दें। कल और बातें होंगी। नमस्कार।